हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि पीस यानी कि शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार जो है 2020 के विजेता कौन है, किसे दिया गया है शांति के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार 2020। तो उसके बारे में दोस्तों बात करेंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं जो कि चार क्षेत्रों का जो है यहाँ पे वह नोबेल पुरस्कार पहले ही जो है वह घोषणा कर दिया गया है। जैसा मैं बता दूं, पहले चिकित्सा के क्षेत्र में, उसके बाद जो है यहाँ पे भौतिकी के क्षेत्र में, फिर यहाँ पे जो बता दूं कि रसायन शास्त्र के क्षेत्र में यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री और जो है वह चिकित्सा के क्षेत्र में जो है पहले तीन यहाँ पे आपको बता दूं कि कर दी गई है इसकी घोषणा। उसका जो है लिटरेचर यानी कि यहाँ और साहित्य के क्षेत्र का भी यहाँ पे जो है वह नोबेल पुरस्कार की घोषणा कर दी गई है, जिसका शॉर्ट वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगा। वैसे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आप जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट भी उसकी मिल जाएगी, आप वो भी देख सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा होगा। दोस्तों आज जो है वह नौ अक्टूबर है और आज जो है यहाँ पे वो शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार जो है वह एक संस्था को दिया गया है। चलिए उसके बारे में थोड़ी डिटेल में जानते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैं बता दूँ जो नोबेल प्राइज़ की 2020 की यहाँ बात करें, वर्ल्ड फूड जो प्रोग्राम को नोबेल पुरस्कार का जो है वह शांति पुरस्कार जो है, नोबेल का शांति पुरस्कार जो है का यहाँ पे जो भुखमरी मिटाने के लिए UN एजेंसी का है उल्लेखनीय जो है योगदान दिया है, तो इसलिए इस संस्था को यहाँ पे जो मिला है। मैं आपको पूरी डिटेल में बता दूँ, यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं, कहा गया है कि नार्वे की जो है नोबेल कमेटी ने शुक्रवार को इस यानी कि आज ही के दिन इस साल के यानी कि 2020 का नोबेल शांति पुरस्कार से वर्ल्ड फूड प्रोग्राम यानी कि WFP को सम्मानित किया है। ठीक है, इसका फुल फॉर्म और शॉर्ट फॉर्म दोनों याद रखिएगा क्योंकि एग्जाम में ये दोनों में से कोई भी आ सकता है, तो इसलिए याद रखिएगा। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम जो है WFP को सम्मानित किया है। इस संस्था द्वारा भूख की समस्या से निपटने के लिए किए गए योगदान उल्लेखनीय पर जो प्रयासों के तहत यह सम्मान दिया गया है। ठीक है, और महामारी जो कोविड नाइन्टीन से जूझ जूझते साल 2020 में जो है वह WFP ने जो है भूख के कारण मौतों का आंकड़ा बढ़ा देख अपने प्रयासों को जो है तेज कर दिया है, तो इसलिए इन्हें जो है ये पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। यहाँ पे कुछ और जानकारी मैं आपको बता दूँ, कहा गया कि पिछले साल इथोपिया के प्रधानमंत्री ए बी अहमद अली को जो है वह इस सम्मान से नवाजा गया था 2019 में। और इस साल नोबेल शांति पुरस्कार का सम्मान पाने के लिए जो है 300 से भी अधिक व्यक्तियों और संस्थाओं का नामांकित जो है किया गया था। चौथी बार है जब इतनी बड़ी जो है संख्या में जो है इस सम्मान के लिए जो है लोगों का यानी कि संस्था और लोगों का जो है नामांकन हुआ है। ठीक है, अब यहाँ पे देख सकते हैं जो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है WFP, उसका कुछ यहाँ पे जो है वह महत्वपूर्ण विवरण है। ये सारी चीज़ें मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग जाके चेक कर सकते हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण जानकारी थी दोस्तों। अगर ये अच्छी लगी वीडियो तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। और तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं फिर नेक्स्ट नोबेल पुरस्कार के साथ।